दोस्तों, Micro Finance एक ऐसा एरिया जो लोगों के डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया में रूरल एरिया है, लोगों को पैसे की ज़रूरत पड़ती है, फाइनेंस की ज़रूरत पड़ती है, तो गवर्नमेंट ने Micro Finance, एक छोटे-छोटे फाइनेंस है ना, लोगों की हेल्प करने के लिए, ऑब्जेक्टिव है पॉवर्टी एलिएशन को दूर करना। आपको थोड़ा सा लोन चाहिए, छोटा लोन चाहिए, रूरल एरिया है, है ना, उसे बैंक से आप लोन लेंगे तो बहुत लंबा प्रोसीजर होगा, और आप जब बैंकिंग कंपनी खोलते हैं तो आपको बहुत सारी फॉर्मेलिटीज पूरी करनी पड़ती हैं। तो बहुत सारे रूरल एरिया में Micro Finance की कंपनियां चल रही हैं। तो क्वेश्चन ये होता है कि हम Micro Finance की कंपनी कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, क्या हमें आरबीआई की अप्रूवल लेनी पड़ेगी? दोस्तों, 2020 से पहले सिचुएशन अलग थी और 2020 के बाद सिचुएशन अलग है। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, लोग काफ़ी सारे कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए मैंने इस पे वीडियो बना रहा हूँ सो that आपको पता लगे और आपके कंफ्यूजन दूर हो सके। क्या आप एक Micro Finance company खोलना चाहते हैं और क्या आप एक Micro Finance company Section 8 में बनाएंगे या कॉमर्शियल में बनाएंगे या एनबीएफसी में बनाएंगे? आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको ये क्लैरिफाई करूंगा। Micro Finance company बनाने के लिए नॉर्मली एनबीएफसी एक कैटेगरी होती है, लेकिन एनबीएफसी को बनाने के लिए आपको आरबीआई की अप्रूवल्स और मिनिमम कैपिटल इन करोड़ होती है, जो एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए पॉसिबल नहीं होता। तो इसलिए एनबीएफसी को बिल्कुल अलग हटा देते हैं। अब आते हैं वो लोग जो गांव में, जो रूरल एरिया में Micro Finance का काम करना चाहते हैं। दोस्तों, ये NGO में आप Micro Finance की वर्किंग कर सकते हैं। दूसरा शब्द सेल्फ हेल्प ग्रुप भी होता है टेक्निकल वर्ड में, आपने जरूर सुना होगा अगर NGO sector में आप काम करते हैं, self help group, micro finance and self help group. और दोस्तों, इसके लिए आप NGO में वर्किंग कर सकते हैं और गवर्नमेंट ने आपको स्पेशल छूट भी दे रखी थी कि इस केस में आपको आरबीआई की अप्रूवल नहीं लेनी, ऐसा मेरी नॉलेज के हिसाब से है। दोस्तों, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि NGO तीन तरह की होती हैं, society, trust and Section 8 company. और माइनर Micro Finance के लिए Section 8 कंपनी सबसे बेस्ट एक सॉल्यूशन हुआ करता था कि Section 8 कंपनी में आरबीआई ने एग्जेम्पशन दी हुई थी कि आपको स्पेशल अप्रूवल नहीं लेनी क्योंकि आप पॉवर्टी एलिएशन के लिए काम कर रहे हैं, आप लोगों की गरीबी को दूर करने के लिए काम कर रहे हैं, उनकी हेल्प करने के लिए कर रहे हैं, तो अप्रूवल की आपको जरूरत नहीं थी। लेकिन दोस्तों, रिसेंटली में ही एक दो साल के अंदर गवर्नमेंट ने ध्यान में काफ़ी सारी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस एग्जेम्पशन को विड्रॉ कर लिया था। और अब Section 8 कंपनी में जब आप Micro Finance की वर्किंग करना चाहेंगे तो नई कंपनी अगर आप खोल रहे हैं तो गवर्नमेंट आपको उसके ऑब्जेक्टिव जब हम रजिस्टर कराएंगे तो Micro Finance के ऑब्जेक्टिव Section 8 कंपनी में रेस्ट्रिक्ट कर रखे हैं, गवर्नमेंट उसे नहीं देती। ना तो आपको जब कंपनी का नाम जो लगाएंगे वहां पे Micro Finance को अलाउड करती है और ना ही आपके ऑब्जेक्टिव में Micro Finance को अलाउड करती है। वहां पे गवर्नमेंट के आरबीआई के नोटिफिकेशन आए हैं और वहां पे Section 8 कंपनी की जो एग्जेम्पशन थी काफ़ी सारी विड्रॉ कर ली गई। तो जिन लोगों को ये पता है कि Micro Finance Section 8 कंपनी में करी हुई है, मतलब चल सकती है, तो वो आज भी Section 8 कंपनी बना लेते हैं। और दोस्तों, मेरे पास 3-4 केस ऐसे आए हैं जो देख के मुझे दुख हुआ कि क्योंकि देखो, आप लोग तो इनोसेंट है, आप तो एक अच्छा काम करना चाह रहे हैं, अपना बिजनेस डेवलप करना चाहते हैं, डेवलपमेंट कराना चाहते हैं, लोगों की हेल्प करना चाहते हैं। जब आप किसी कंसल्टेंट के पास जाते हैं कि मुझे Micro Finance करना है, तो मैं पर्टिकुलर तो किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन हाँ ऐसे केस सामने आए कि उन्होंने Section 8 कंपनी बनवा दी और जब Section 8 कंपनी का अप्रूवल हुआ और उसमें Micro Finance वर्ड नहीं था, मेरे बिल्कुल प्रैक्टिकल केस स्टडी बता रहा हूँ आपको, मैं जानबूझ के नाम नहीं बता रहा, ना कंसल्टेंट का नाम बता रहा हूँ, ना ही उस व्यक्ति का नाम बता रहा हूँ, लेकिन जो मेरे सामने आज फैक्ट आए आज मॉर्निंग में और इवनिंग में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपको। उन्होंने मेरे से कहा सर मैंने Micro Finance कहा था, उसके ऑब्जेक्टिव नहीं मिले। तो मेरे कंसल्टेंट ने मेरे से कहा कि कोई बात नहीं, आप अदर ऑब्जेक्टिव डाल के, पॉवर्टी एलिएशन का वर्ड डाल के आप Micro Finance का काम कर लो। सर it's very typical, जब कंपनी के ऑब्जेक्टिव में आपके Micro Finance अप्रूव नहीं है तो आप कैसे काम कर सकते हैं। This is ultra vires. Ultra vires का मतलब होता है जिस कंपनी के लिए रजिस्टर्ड हुई है उससे बाहर काम कर रहे हैं, और ऐसा आप बिल्कुल भी मत करना। तो Section 8 कंपनी करंट में Micro Finance के लिए एलिजिबल नहीं है, नॉर्मली आपको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आएगी। अब दोस्तों इसका सोल्यूशन क्या है? बीइंग ए प्रोफेशनल ओपिनियन है ना, मैं मेरे, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर कोई पुरानी कंपनी बनी हुई है Micro Finance की तो उसमें ये चीज़ अलाउड है, आप कर सकते हैं, परचेस कर सकते हैं उस कंपनी को, आप अपना मैनेजमेंट चेंज करके उसमें अपनी वर्किंग कर सकते हैं। दूसरा, अब NGO की जो दो कैटेगरीज हैं, जो सोसाइटी है, ट्रस्ट है, क्या उसमें हम Micro Finance का काम कर सकते हैं? तो बिल्कुल उसमें हम, अ, subject to some applicability of law, हम Section 8 में तो नहीं कर सकते, लेकिन उन दोनों में कर सकते हैं, subject to approvals and confirmation from the जो लो अथॉरिटी है इंडिया की, उसके सब्जेक्ट से। तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर आप Section 8 कंपनी में आपके सामने कोई ऐसी सिचुएशन आती है, आपके कंसल्टेंट कहते हैं कि आप Section 8 कंपनी में Micro Finance कर लीजिए, तो थोड़ा सा अलर्ट रहिए, अवेयरनेस रहिए, नॉलेज लीजिए, देखिए कि ऑब्जेक्टिव में Micro Finance लिखे हैं नहीं लिखे हैं, अगर अप्रूव है तभी उसमें काम करना, अदरवाइज मत करना, और अप्रूवल आपको नहीं मिलेगी। ऐसा अभी करंट की सिचुएशन है। अगर इसमें कोई चेंजेस आते हैं, नए नोटिफिकेशन आते हैं या नई कोई इंफॉर्मेशन आती है तो मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा, लेकिन जब तक ऑब्जेक्टिव अप्रूव ना हो जब तक इसमें Micro Finance मत कीजिएगा, ये मेरा सजेशन है, अदरवाइज आप प्रॉब्लम में आ सकते हैं। Thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, यूजफुल लगी होगी और आपके काम की भी होगी। सब्सक्राइब चैनल जरूर कर लेना और मैं आपको ऐसी यूनिक इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। Thank you so much.